हेगाराईष कैसे हैं आप लोग आई नुन पालगों काफिये जाए जाए क स्टाइण करता है ती आ देशी पारे वे हम आप जिसरा डimes पर करने वाला में इससलों कि और आपने स्क्रीन पर देख पार आज बात करने वाला हूँ क्लासिफिकेशन आप पेल आइकन को दबाना है ताकि आपको notification मिसना हो उसके बाद आपको इस जॉइन वाले बटन के उपर क्लिक करके इकनो वी कॉम में जाना है और फिर इस जॉइन वाले बटन के उपर क्लिक करना है जिसके लिए आपको 990 रुपीज जो है रेकरिंग पेमेंट के रूप में देना होगा इसके बहुत सारे बेनेफिट्स हैं बट यह पेमेंट करने के बाद आप सबसे पहले हमारे चैनल को जोइन कर लिजिए हमारे वाट्सएप ग्रूप को जाइन कर लिजिए जो की एक्स्क्लोजिवली बीकॉम के स्टूइंट्स के लिए बनाए गया है यहां पे बेनेफिट्स आपको मिलेंगे आपको असाइनमेंट जो है फ्री आफ कॉस्ट मिल जाएगा उसके अलावा आपको लोग कॉस्ट नोट्स मिलेंगे ठीक है उसके अलावा आपको 24-7 तक कि आपका कॉर्स कंप्लीट नहीं हो जाता तो जैसे कि आप टूइशन पढ़ते हो टूइशन में आपको 500 रुपीस तक्रीबन 1000 रुपय पर महीने पे करने पड़ते हैं यहां पर आपको वो सब कुछ नहीं करना भई यहां पर बस आपको जो है प्रॉसेस है यह आप कर सकते हो इसके अलावा मैं चाहूंगा कि आप जब भी study करें हमारे चैनल पर आने के बाद यह जो playlist है playlist में डिरेक्टिक क्लिक करें यह उसके बाद जो भी वीडियोस होगी वह एक ही करके चलनी स्टार्ट हो जाएंगी तो प्लिस्ट पे क्लिक करके अगर आप study करेंगे तो दिखाने टारी ठीक तरीके से हो पाएगी ठीक है ना तो चलिए फिर टॉपी के तरफ चलता है विचिस अबाट अपनी दिखानी हो धी कि उनके पास जो अपने लोन दिया वो लोन का रिपेमेंट किस तरीके से हो पा रहा है यह सारी चीज़े जो आपके तरीके से रिकॉर्ड में रखनी पड़ती है और दिखानी पड़ती है तो अपर दे हैंड़ के पिज़े रिटेफानी दिखानी पड़ती है और रहा है उन्होंने कहा कि आप अपने नॉन परफ़ॉर्मिंग आशट को चार बाग ने बाढ़ दो पहला बाग होगा स्टांडर्ड तूसरा होगा सबस्टांडर्ड तीसरा होगा डाउट्फुल च लॉस आसट तो यह चार भागम उन्होंने बातने के लिए बोला था था the standard assets are treated as performing assets and the remaining three categories are treated as non-performing assets to standard asset होगा उसको हम बोलेंगे performing asset बाकी तीनों को बोलेंगे non-performing assets तो non-performing assets के तीन पाट है substandard doubtful and loss loss assets therefore banks are required to classify non-performing assets further into following three categories based on the period for which the assets has has been remained non-performing and the stability of the dues है ना तो डिपेंड करता है कि आपको कितने दिन से पैसे नहीं मिल रहे है उसके basis पे आप एक तरीके से decide करोगे कि आपका जो law जो NPA है वो substandard है वो doubtful है या फिर loss asset है तो ये एक तरीके से आपको decide करना है on the basis of their performance ठीक है तो पिक्चर में यहां देख लो asset पहले picture ही देख लो picture में देखो सबसे पहले समझवा जाएगा asset जो है दो तरीके कहा है performing और non-performing performing को हम लोग standard asset बोद रहते non-performing में तीन तरह के asset आजाएंगे substandard doubtful और loss ठीक है न तो यह यहां पर भी लिया हुआ है substandard asset doubtful और loss assets यह सिर्फ और सिर्फ non-performing assets की बात हो रही है non-standard substandard asset की बात हो रही है standard asset की बात नहीं हो रही है standard asset जैसे चलता है वैसे चलते रह रहा है यहां पर हम बात करेंगे NPS के बारे में तो standard asset तो simple साज मैंने आपको बताया जिसमें कोई issue नहीं है जिसका asset वापस पैसा ठीक तरीके से आ रहा है कोई दिक्कत नहीं हो रही है इसके अलावा NPS के बारे में हम बात करेंगे सबसे पहले standard asset देख लेते हैं इस चीज का payment जो है बहुत ही जल्दी हो जाता है जब भी यह due पर देख आज का डेट है इसको payment करने का मैं एक दिन पहले ही आज के दिन के पहले मैंने payment कर दिया मैंने जो भी मेरा due था उसको मैंने clear कर दिया तो इस तरह का जब चीजे होंगी तो उसको हम standard asset बोलेंगे performing asset बोलेंगे क्योंकि जो मैंने loan दिया था जो as a asset मैं treat कर रहा हूं वो उसका repayment जो है ठीक तरीके से हो रहा है तो वो मेरे लिए कौन सा asset हो गया वो मेरे लिए हो गय ठीक है such assets carry a normal risk and are not NPA in the real sense तो यह जो asset होता ही इसमें थोड़े बहुत risk तो होता ही है क्योंकि हो सकता अभी नहीं payment कर रहा है बात में ना करें लेकिन इसको हम as a NPA treat नहीं करेंगे real sense में अगर देखा जाए तो therefore no special provisions are required for standard assets तो इस case में आपको किसी पी तरह कि special provisions को एक तरीके स से यूनों इस्तेमाल करने का हो सकता नहीं है अब बात कर लेते हैं NPA के बारे में non-performing assets के बारे में so substandard इसका एक category है so a substandard asset was one which was classified as NPA for a period not exceeding two years तो दो साल से कम का अगर समय है जिसमें repayment आपकी नहीं हुई है with effect from 31st March 2001 तो उसे हम कहेंगे substandard a substandard asset is one which has remained NPA for less than less than or equal to 18 months 24 नहीं 18 महीन या पसा नहीं दो साल क्यों बोल दिया so in such cases the current net worth of the borrower guarantor or the current market value of the security charged is not enough to ensure recovery of the dues to the bank in full तो इस case में जो recovery है उसको आपने कर पाना तुरहन पॉसिबल नहीं है आपको जोरत भी नहीं है क्योंकि यह substandard है यह पूरी तरीके से लाग कि अगले stage में नहीं पहुँचा है है ना तो यह बात होगी अगला है doubtful assets मतब अगले stage में पहुच गया है ना so before 31st March 2001 a doubtful asset was one which was remained NPA for a period of exceeding 2 years तो कोई भी ऐसा amount कोई भी ऐसा repayment अगर आपको पिछले 2 साल से नहीं हुआ है 2001 के पहले की बात कर रहा हूं तो उसको हम बोलेंगे doubtful assets लेकिन 2001 के बाद नियम बदले हैं 2 साल से घटा करको उसको 18 मत कर दिया गया है तो 18 महीने से ज्यादा अगर कोई भी repayment आपको नहीं हो पाती है किसी payment की तो उसे हम कहेंगे doubtful assets उसमें क्या था 18 साल से कम होना चाहिए था तो वो कहला था सब्सक्राइब 18 साल जैसे ही क्रॉस कर जाएगा तो हम उसे क्या कहेंगे उसे हम कहेंगे doubtful assets अगला पॉइंट है loss assets तो ऐसा asset जो कि एक सरीके से आपको लगता नहीं कि वापस आएगा काफी समय से इसका पेमेंट नहीं हो पा रहा है तो हम उसे कहेंगे loss assets अना a loss asset is one whose where loss has been identified by the bank and or internal or external auditors or the RBI inspection but the amount has not been written off wholly तो last assets वो सारी assets होंगी जुनके identify कर लिया गया है कि यह पैसे जो हमारे पास वापस नहीं आने वाले हैं by the internal auditor and the external auditor as well और RBI को इंस्पेक्शन होता है वो भी हो पता हो गया है हर एक चीज कर लेने के वाला हमें पता चलाएगी जो loss assets है वो assets हमारे पास वापस नहीं आने वाले लेकिन उसको completely right-up अभी तक नहीं किया गया है तो उसको हम क्या बोलेंगे NPA का third part बोलेंगे third हिसा बोलेंगे जो की सबसे आदा खराब हिसा होता है now types of NPAs तो NPAs दो तरीके होते हैं NPAs are broadly divided into two types gross NPAs and net NPAs so gross NPA किसे बोलेंगे net NPA किसे बोलेंगे ये भी जान लेते हैं so gross NPAs are the sum of the total all loan assets that are classified as NPA as per the RBI guidelines on the balance sheet तो balance sheet date पे जब आप balance sheet ready कर रहे हो उस time पे जब आप देख रहे हो कि आपका जो gross NPA है वो कितना है gross NPA बोलेंगे किसको वो सारे loan assets जो आपने दिये थे किसी को लेकिन वो पैसे जो है आपको वापस नहीं मिले है so according to RBI guidelines as on the balance sheet date the amount that you have not received till that particular date that amount will be called gross NPAs ठीक है न तो gross NPA reflect the quality of the loans made by the banks तो जो banks के द्वारा loan दिये गए थे वो quality show करता है gross NPA जो होता है वो quality show करता है कि जो आपने loan दिये थे it consists of all the non-standard assets like sub-standard, doubtful and loss assets इसमें वो सारी के-सारी category आजाएगी gross NPA में वो NPA की सारी category आजाएगी जो की एक तरीके से determined की गई थी by the nursing firm committee चाहे वो sub-standard हो you know doubtful हो या फिर loss assets हो ठीक है net NPA क्या होता है भई तो on the other hand NPAs are those types of NPAs net NPAs are those type of NPAs in which bank has deducted the provision regarding NPAs जहां पे bank ने एक तरीके से बोला है कि भई आपको payment करने के जो रहते है उन्होंने deduct कर जिए एक तरीके से write-off कर लिया है तो net NPA shows the actual burden of the bank तो इस case में जो actual burden है bank के उपर वो यहां पर शो करता है एक तरह से loss आपका asset जो है वो हो चुका है तो पता चल गया कि मेरा यह मेरा net NPA, net NPA का मतलब होगे कि clear हो गया कि यह मेरे लिए NPA ही है ठीक ना तो bank एक तरीके से उसको deduct कर लेती है उसको देखाती है कि देखो यह मेरा पक्का NPA है और इसके कई जो है हमारे bank के उपर एक तरह का burden भी है जिसके हमें एक तरीके से write-off करना होगा इवेंच्वाली ठीके ना तो इस आर था टाइपस ओफ यू नॉन नॉन परफॉर्मिंग एससे क्लासिफिकेशन अफ नॉन परफॉर्मिंग एससे आई होगा पसंद आया है तो प्लीज लाइक कमेंट और शेयर करें मिलते हैं लिए वीडियो का अपना ख्याल रखने